मद्रप्रदेश लोगडाउन चार मुख्यमंत्र सिवरा सिंग चोहान ने मद्रप्रदेश में लोगडाउन चार हे तो बनाए नए नियम अब ग्रिंज और रेड जॉन की नई रूप रेखा दोस्वागत है अपका अब नियूस लाइब में और मैं हूँ आपका होश दोस्त कुल्दीप पांडी दुशको आज के इस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं मद्रप्रदेश में मुख्यमंत्र सिवरा सिंग चोहान द्वारा लोगडाउन चार को लेकर बनाए गए नए नियम अकविश हमिद काया पर जान करी जाने के इस वीडियों से तक अब देखें दुशको आपको उतादे कि मुख्यमंत्री सिवरा सिंग चोहान ने कहा कि नए सवरूप में होगा लॉकडाउन चार यह होंगे नए नियम दोस्तों मंगलवार को पीम नरेंद्र मोधी ने लॉकडाउन चार के नए कि नए रूप में होने की बात कई थी जिसके बाद अब मद्द्रदेश सरकार ने भी लॉकडाउन के चदुल चरण को लेकर कहीं खुला से किये हैं मुख्यमंत्री सिर्वा सिंग चोहान ने कहा कि मद्द्रदेश में 17 मही से लॉकडाउन चार शुरू हो जाएगा माना जा सरकार की तरफ से तीनों जौन के जिलों में कुछ रियायत मिल सकती है वह इसके लिए राज्य सरकार ने प्रदेश के सभी जिला कलेक्टरों से रूप रेखा तयार करने को कहा गया है उन्होंने अधिकारियों को इस परस्ट निर्देश दिये हैं कि तीन जौन के हिसाब से अलग-अलग योजना बना कर तयार रखें मुक्यवंति सिर्वासिंग चोहान ने कहा कि एक तरफ जहां हमें कोरोना संक्रमेंट के चेन को तोड़ना है वहीं दूसरी तरफ हमें जन जीवन के साथ साथ आर्थिक गतिविदियों को भी पड़री पर लाना है इसलिए योजन को ग्रीन औरेंज और रेड जोन के हिसाब से नई रूप रखा बनाने के निर्देश दिये हैं मुक्यमंद्री ने अधिकारियों से कहा है कि कोरोना संक्रमेंट को रोकने के लिए लौकडाउन बना रहेगा मगर इस बार इसका स्वरूप अलग होगा वहीं उन्होंने सलहा संख्रमेट छोड़कर गति विधियां चालू होनीव होनी चाहिए लेड जोन में संग्रमेट छ चोलकर गठिविधियां समानने हो सकती हैं वित्तिय संकट बड़ी चिन्ता दो महीं सिवरासिन चोहान ने परदेश की वित्तिय स्थिति पर भी चिन्त जताते हुए कहा कि इस समय केंदरो और राज जी दोनों पर वित्तिय संकट खळा है टेक्स नहीं मिल रहा है इसके बावजूद के इन सरकार ने राज्य को मनरेगा के 661 करोड रुपे और NDRF की 910 करोड रुपे की राशी भिजवाई है राज्य के लिए ये बड़ी मदद है मजदूरों को लाने के लिए ट्रेन का 85% खर्चा के इन सरकार दे रही है हमने प्रदेश में मनरेगा समेथ बिभिन प्रकार की निर्मान कारेश शुरू करके मजदूरों को रोजगार दिया है वहाँ छोटे कुटिर और ग्रामेन उध्यों को बड़ावा दिया जा रहा है मजदूरों एवं श्रमिकों के लिए सरकार की विवस्था वहीं दूसरी तरफ मजदूरों के हालातों पर बोलते हुए सियम सिवरासिंग चोहान ने का कि प्रवासी मजदूरों को प्रदेश लोटाने का कार्य तेजी से चल रहा है उन्हें लेकर 31 ट्रेन प्रदेश आ गई है आगे ओ ट्रेन मजदूरों को लेकर आती रहेगी इसके साथ दूसरे प्रदेश के मजदूर भी लोट रहे है हमने प्रदेश में ऐसी विवस्था की है कि कोई भी मजदूर भूकान नहीं सोएगा उन्होंने मजदूरों के से आगरे किया है कि वह पैदल नहीं चलें पाहर्स के मजदूरों को बसों के जरिए प्रदेश के सीमा पर छोड़ा जा रहा है इसके लिए राज्य सरकार द्वारा 375 बसें लगाई गई है मुख्यमंत्री शिवरासिंग चुहान ने कहा है कि हमने अपने मजदूरों के हितों को सुरक्षित रखने रखते हुए श्रम कानूनों में भी परिवर्तन किया है अब विविन्य प्रकार के रेजिस्टर के स्थान पर एक रेजिस्टर रखेंगे एक रिटर्न भरने और सिंगल विंडो की विवस्ता सुविदा मिलेगी ये वहिश्रम सुधार मुद्रप्रदेश में उध्योगों को आकर्षित करने में सहायक होंगे कोरोना के साथ जीना होगा सियम सिवरा सिंग चोहान दोस्तों मुख्यमंतरी ने कहा है कि सभी कोरोना संकट कुछ और समय चल सकता है ऐसा में हमें कोरोना के साथ जीने की आदट डालनी होगी जैसे दोगच की दूरी, मास्क का प्रियोग और पूरी तरह साथ जानी रखते हुए एक तरफ कोरोना का संक्रमन को रोकना होगा तो दूसरी तरफ आर्थिक गतिविदियां भी करनी होगी मुख्यमंत्री ने कहा है कि कोरोना से बचाओ के लिए हमें अपनी रोगपते दूसरी शमता को भी बढ़ाना होगा आर्विदिक दूराओं के उप्योग से इसे बढ़ाया जा सकता है गाओं गाओं में हमारे आंगनवारी कार्य करता ए एन एम पटवारी पंचा सत्यू लोगों को जाहरूप कर रहे हैं